Hello students, welcome back to my YouTube channel geography group. हमारी Mapwork की सीरीज़ में आज हम class 9 History के third chapter Nazism and the rise of Hitler से रिलेटेड Mapwork के क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। हम ऑलरेडी ज्योग्राफी और हिस्ट्री के चैप्टर नंबर वन और टू वो डिस्कस कर चुके हैं। Mapwork इंपॉर्टेंट पार्ट होता है सोशल साइंस का, स्पेशली अगर हमें अच्छा स्कोर करना है। Mapwork दो स्टेप में हमें करना होता है। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि what to locate, यानी सिलेबस क्या है। सिलेबस होने से दो बेनिफिट मिलते हैं। पहला जो एडवांटेज ये होता है कि हमारा टाइम वेस्टेज नहीं होता, एग्जैक्टली सिलेबस है, it means that हमें वही प्रिपेयर करना है। सेकंड, सिलेबस अगर हमारे पास है, ये हमें कॉन्फिडेंस देता है कि हमें एग्जैक्टली यही पॉइंट्स है वो करने हैं प्रिपेयर, अदरवाइज हमें लगता है कि पता नहीं क्या पूछा जाएगा। ओके, तो सबसे पहले हम इस वीडियो में, इस एपिसोड में सिलेबस है वो चेक करेंगे, इस चैप्टर से रिलेटेड कौन कौन से आइटम्स है जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। उसके बाद सेकेंड स्टेप रहेगा how to locate and where to locate, यानी हमें कहाँ और कैसे लोकेट करना। तो चलिए देखते हैं सिलेबस। सबसे पहले जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये हमारा थर्ड चैप्टर है Nazism and the rise of Hitler, और इसमें हमें लोकेटिंग, लेबलिंग और आइडेंटिफिकेशन से रिलेटेड है वो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहला जो टास्क है उसमें रहेगा major countries of second world war. Second world war की जो मेजर कंट्रीज है वो हमें लोकेट करनी है। इसमें एक्सिस पावर में रहेंगे जर्मनी, इटली एंड जापान, यानी थ्री कंट्रीज हैं लोकेट करनी है। जो अलाइड पावर से रिलेटेड हमारे सिलेबस का पार्ट रहेगा उसमें है Britain, France, former USSR and USA, यानी टोटल फोर कंट्रीज यहाँ पे रहेगी। फोर प्लस थ्री सेवन कंट्रीज है जो हमारे फर्स्ट टास्क में हमें लोकेट करनी है, जो हमारे सिलेबस का पार्ट है। सेकंड जो यहाँ पर क्वेश्चन बनता है आपका Mapwork का, वो है territories under German expansion Nazi power, यानी नाजी पावर के अंडर में जर्मनी ने आसपास की नेबरिंग कंट्रीज के ऊपर अटैक किया गया था ड्यूरिंग और before the second world war से थोड़ा सा पहले, तो वो कंट्रीज भी हमें यहाँ पर लोकेट करनी है। तो उनमें सेवन कंट्रीज रहेगी, Austria, Poland, Czechoslovakia, Lithuania, Belgium, Denmark and France. तो सेवन कंट्रीज है, सेवन प्लस सेवन यानी कि फोर्टीन आइटम्स हैं जो हमें इस चैप्टर से रिलेटेड है, जो Mapwork में रहेंगे। तो let's begin, हम देखते हैं फर्स्ट आइटम्स के साथ, जिसमें हमें लोकेट करने हैं सेकेंड वर्ल्ड वॉर के जो प्रोमिनेंट कंट्रीज हैं उनको। सबसे पहले यहाँ पे दो शेड ली गई है, जिसमें येलो शेड से हम लोकेट करेंगे एक्सिस पावर्स को और जो ग्रीन शेड है उससे हम लोकेट करेंगे अलाइड पावर्स को। इसमें नंबर वन टू थ्री दिया गया, यहाँ पर नंबर वन से हम जर्मनी, नंबर टू से इटली और नंबर थ्री से जापान को लोकेट करने वाले हैं। यहाँ पे जो नंबर वन यहाँ पर आपको यूरोप में दिख रहा है, ये यहाँ पर जर्मनी हम लोकेट करेंगे। फ्रांस के बिल्कुल साथ है, in the north eastern part में जर्मनी। नंबर टू जो मेडिटेरियन सी में है, यहाँ पर हमें लोकेट करना है, this one is the Italy. अब यहाँ पर काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को लग रहा होगा कि विजिबिलिटीज़ कम है, तो यहाँ पर हमें जो वर्ल्ड मैप मिलेगा वो इसी टाइप का मिलेगा कि यूरोपियन कंट्रीज़ है उनका साइज़ काफ़ी छोटा है और नंबर ऑफ कंट्रीज ज़्यादा है, तो हमें एग्जैक्टली इसको प्रिपेयर थोड़ा ध्यान से करना है। उसके बाद जो थर्ड कंट्री एक्सिस पावर्स में है, this one here it is the Japan. तो ये रहेंगे एक्सिस पावर्स की कंट्रीज है जिनको हमें लोकेट करना है। उसके बाद अलाइड पावर्स की बात करें, नंबर वन के साथ हमने यहाँ पे लोकेट किया, this one is the UK, okay, and then this is the neighbouring country of UK and Germany की नेबरिंग कंट्री है। नंबर टू के साथ जो हम लोकेट करेंगे वो ये रहेगी France, okay, this one is the France. Number three USSR, former USSR, Russia जिसे कह सकते हैं। और फोर्थ वन जो रहेगा वो है USA, United States of America. तो ये कंट्रीज हैं जो अलाइड पावर्स का पार्ट थे सेकेंड वर्ल्ड वॉर में। तो ये कंट्रीज से रिलेटेड एक क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। और ऑलमोस्ट जैसे इनमें से हम इटली और जापान को छोड़ दें तो ऑलमोस्ट सेम कंट्रीज थे जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में भी रहे रहे हैं, यानी कि हम अर्लियर भी Map Work में इनको डिस्कस कर चुके हैं। उसके बाद हम सेकंड टास्क की बात करेंगे। सेकंड जो हमें टास्क मिला इस चैप्टर से रिलेटेड वो हमें लोकेट करना है टेरिटरीज अंडर जर्मन एक्सपेंशन, यानी कि नाजी पावर के अंडर में कुछ कंट्रीज थे जिनके ऊपर अटैक किया गया था, जिनको हमें लोकेट करना है यहाँ पे। तो इसमें शेड ली गई है डिफरेंट कंट्रीज को यहाँ पे लोकेट करने के लिए, लेकिन फिर भी विजिबल नहीं होगा क्लियरली। तो हम मैप ऑफ यूरोप लेंगे, उसमें हम दोबारा से चेक करेंगे। पहले वर्ल्ड मैप में हम प्रैक्टिस कर लेते हैं ताकि आप क्लियरली उनको आइडेंटिफाई कर पाओ। तो पहले यहीं पर हम ट्राई करते हैं वर्ल्ड मैप में। तो यहाँ जो येलो शेड दी गई है, it is visible here, this one is Austria. Then red जो शेड यहाँ पे दी गई रेड कलर से, this one is the Poland, जिसके ऊपर अटैक किया गया था। पोलैंड है, this is in the eastern part of Germany के ईस्टर्न डायरेक्शन में है। उसके बाद है Czechoslovakia, this one is not quite visible there, यहीं पे चेकोस्लोवाकिया है जो क्लियरली विजिबल नहीं है। Then the Denmark is there, ये लिटिल बिट जो आपको विजिबल हो रहा होगा in the north of Germany, Denmark. Then the Lithuania in the north of the Poland, and then the France, this one is the France, and Belgium north of the France. तो ये कंट्रीज हैं, सेवन कंट्रीज हैं जो जर्मन एक्सपेंशन का पार्ट रही है, यानी जिनके ऊपर जर्मनी ने कब्जा किया था सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान। अब इन्हीं कंट्रीज को हम थोड़ा सा आ, हम मैप ऑफ यूरोप है उसमें चेकआउट करते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपकी विजिबिलिटीज़ थोड़ी सी बेटर रहेगी, आप इनको ईजिली आइडेंटिफाई कर पाओगे। तो यहाँ पे देखिए जिन कंट्रीज़ को हमें लोकेट करना है उनमें रहेगा पोलैंड, यहाँ पे ये जर्मनी है as it is visible, and in the eastern part of Germany के ईस्टर्न साइड में देखें तो वो पोलैंड रहेगा। This one is the Lithuania जो हमें लोकेट करनी है। Here is the Austria and this one is the Czechoslovakia, France, Belgium and Denmark. तो ये कंट्रीज हैं जो जर्मन एक्सपेंशन का शिकार हुए थे, हिटलर का शिकार हुए थे। तो ये सब कुछ रहेगा हमारे थर्ड पार्ट से, थर्ड चैप्टर से रिलेटेड Map Work में। आई होप आपके सारे डाउट्स वो क्लियर हो गए होंगे, अच्छे से समझ में आया होगा। फिर भी कोई डाउट आपका रहता तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपको असिस्ट किया जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.